असलाम अलेकुम मैं यह स्टूडेंट टोड़ी आप टीच यू चैप्टर नमर फोर आप यॉर बुक देट इस वाट बुरियल इस तो यह हमने लास्ट लिक्चर में थोड़ा बहुत इसमें से पड़ा है आज आप टर्न किजिए अपना पेज नमर हाँ तर्न पेज नमर 41 आ इनाम गोंग की साइट जो हमें मिली है उसमें हम देखेंगे की स्पेशल बुरियल यहां पर मिली है आपको लास्ट चैप्टर में मेगलिस के बारे में पढ़ा है जो स्टून बिक स्टून उस थे मारक आफ इंडिकेशन थी कि इनके बनीत जो है वो बुरियले से कबरे हैं उनसे और्चॉलोजिस्स ने अंदाजा लगा है कि इन कबरों के नीचे जो है वो डेड़ बॉडीज है और डेड़ बॉडीज के सब बहुत सारी चीजे मिली है जैसे हम आपने दीखा कि ब्रहम निगरी एक साइट है ब्रहम गिरी जहां पे बुरियले के साथ साथ स्टून स्टून बीड्स मिले गोल्ड बीड्स मिले कॉपर बैंगलर्स मिले और कुछ ऐसे स्केल टैनिस मिले जिनके साथ सिर्फ फूट ग्रैन थे या पॉड्स थे इनसे हमें अंदाजा लगा है कि सम्वार इच अधर पूर सम चीफ से अधर फॉलोर्स इस तरह से मेगलेटिस से ह से बिलॉंग करते बहुत एक ही बुर्यल में एक ही कवर में बहुत सारी सिकल टैनिस मिलें उनसे पता चला कि वह एक सैम फैमली से बिलॉंग करते थे तो अब हम देखेंगे कि इनाम गोंग जो है साइड जो है वीमा में इट वाज उक्यूपाइड इन थर्टी सिक्स हाउस के अंदर ये बुर्यल हमें मिली कवर मिली जिसके साथ एक बहुत बड़ी वेसल जो थी वो थी उसमें फूट ग्रैन्स और वाटर रखा गया तो इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि ये डैड बॉडी जो है इनको लाइफ आप्टर डेफ मिलती है तो ये चीज़ में है तो उसके साथ एक ग्रैन्री हुआ करती थी ग्रैन्री हो गई जिसमें हम फूट एटम जो है वह स्टोर रखते हैं तो इन चीजों से हम अंदाजा लगा सकते हैं और ये जो डैड बॉडी थी एक रॉस लेगड पॉजिशन में थी इनसे अंदाजा लगा जा सकता है क यह किस तरह से अपनी इन डैड बॉडी को दफनाते थे इसी तरह से और चॉल जिस्ट जो है उन्होंने फाउंड कि इन डैड बॉडी में बहुत सारे सीड जैसे वीड बैले राइस पल्स मिलेट स्पीस इसी तरह बून कुछ मिले अनीमल की जैसे अनीमल थे जिन पर कट मा और बिसाड़ इस अनीमल और बर्ड भी मिले और कुछ वाटर अनीमल जैसे क्रोकोडाइल टॉर्टल क्रैब और फ्रिश थे तो इस इविडेंस जो थे आलसो हैव दियर सम इविडेंस फ्रूट्स के थे साच आज बीर आमला जानम देश और राइटी आफ बैरीज वर कॉल पता है कि उस जमाने में कौन कौन सा इग्री कल्शर जो है वो घाया जाता था एया कौन से एनिमल जो थे वो पये जाते थे लिया कौन कौन से Orionग कुन से वाचार इनिमल अनिमिल थे तो इस तरह से हम यह इन बुरियल एक दो हमें इन्सक्रियों मिलती थी है कि बुरिएल ने पढ़ाया जो रिगवेदा है सबसे oldest book world की वो किस तरह से हमें language के बारे में पता चलता है society जो है religion क्या था society कितने हिस्व में divide हो गई थी तो मैंने आपको पढ़ाया कि रिगवेदा जो है वेधा चार है रिगवेदा जर्वेदा अर्थवेदा सामा वेदा तो रिगवेदा जो सबसे oldest book है इन में से जो start हुई उसकी इसी तरह से फिर मैंने आपको इनाम गोंग बताया तो इस तरह से इस लेसन से हमें यह information मिलती है कि बुक्स क्या हमें बता रही है कि कौन सी विडेंस के बारे में old books और किस तरह से हमें इन वेदा से लिंग्वीज के बारे में या हाइमन के बारे में पता चलता है कि सेक्रिफाइस का है से होती थी किंग इस क्या था concept of slaves था इसी तरह से मेगलेथिस के बारे में हमने पड़ा मेगलेथिस बुरियर सिकन तो इस इन फार टोड़े